सर्व प्रथम पूर्वाचार्य रचित आत्मरक्षा स्तोत्र जैन परंपरा में इस स्तोत्र का सर्वाधिक महत्व है विशिष्ट धार्मीक अनुष्ठानों जैसे दिख्षा, प्रतिष्ठा, महपूजन आदी में इस इस्तोत्र के द्वारा आराधकों का रक्षा कवच बनाया जाता है जिससे दुष्ट शक्तियां उनकी साधना को खंडित न कर सके और साधक का मन भी विचलित न हो पाए सामानने तया इस इस्तोत्र का स्मरण करते हुए शरीर के अंगों पर नवकार मंत्र का न्यास किया जाता है उससे प्राणान तक कश्ट भी टल जाते हैं ओम परमेश्टि नमस्कारम सारम नवपदात्नकम आत्मरक्षाकरम बज्र पिंजराभम स्मराम्यहम ओम नमो अरिहंतालं शीरसकं शीरसेस्तितं ओम नमो सवसिधालं मूखे मूखपटंबरं ओम नमो आयरियालं अंगरक्षातिशायनी ओम नमो उवजायालं आयूधं हस्त योर्दिडं ओम नमो लोय सवसाउनं मोच के पाद योशुवे एसो पंचन मुक्पारो शीलावज्र मैतले सवपावपणासनो वप्रोवज्र मयोवही मंगुलाणंच सब्वेसिम् आदीरांगा रखातिका स्वाहन्तंच पदंगेयं पडमं हवई मंगलं वप्रोपरी वज्र मयं विधानंदेह रक्षने महाप्रभावा रक्षेयं चुत्रोपाद्रवनाशिनी परमेश्ची पदोत्भूता कथितापूर्व सूरिभी यस्चैवं कुरते रक्षां परमेश्ची पदैरिदा कसन स्यात्मयं ब्यागी रादिश्चापी कदाचन राधिष्चापी कदाचन